हेलो फ्रेंड्स जैसरी शाम श्याम रसोई में आपका स्वागत है चलिए आज फिर एक अच्छा चटपटा सा नास्ता बनाते हैं बारीश हो रही है तो कुछ चटपटा खाने का मन हो रहा है के साथ भी चाइल साथ भी के साथ बनाएंगे को हैं अश्याम जाएंगे चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यह लिए हमने कडाई में डाला है दो चम्मस तेल ज्यादा तेल ना डाले बस हमें यह मसाले ही तड़काने हैं थोड़ी सी राई सोंफ और थोड़ा सा जीरा और कुछ ज्यादा नहीं डालना है आप डालेंगे उसमें एक कटोरी सुजी प्रेंट्स जब तक आप वीडियो द सब्सक्राइब जरूर करते हैं यह सुजी को हम भूनेंगे नहीं बस इतना सा मिलाएंगे और फिर उसके बार डालेंगे हम इसमें दो से ढ़ाई ग्लास पानी क्योंकि हमें इसको पानी में पकाना है बूनना नहीं है हलोग इसमें डाल दिया है और कम आच पे पकाना इसको मीडियम आच पे एक गम से तेज करोगे तो यह चिपक जाएगी जल्दी से मीडियम आच पे एक से देड़ मिनट ही लगेगा बस तो इसको में टाइट ही करना है ज्यादा और कुछ नहीं डाला हमने नमक चेश के अनुसार बाकि इसमें और कोई मसाला नहीं आड़ करना है जल्दी हो जाती है सूजी है जल्दी पानी सोकती है यह देखें यह हमारी सूजी हो गए है रैडी अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देगे उसके अब आद आगे का प्रोशीजर करेंगे देखिए सूजी हमारी हो गई है ठंडी बिल्कुल अच्छे से टाइड भी हो और यह चार लिए हमने आलू मिडियम साइज के उबले हुए आलू इनको में ग्रेट कर लिया है आप इनको हाथ से मैस कर सकते आप डालेंगे इसमें दो चमच अरा रोट पाउडर अगर आपके बास अरा रोट पाउडर नहीं है तो आप कॉन फ्लोर या तो चावल काटा भी यूज कर सकते हैं इससे क्या होता है थोड़ा क्रंचिनस आता है अच्छा बड़ी ऐसा नास्ते में और जब तक हमने यह डो लगा कर लिए तो तेल डालेंगे कडाई में और यह जहां पर हम इनको बेलेंगे उस पर भी पटिये पर एक बून तेल डालेंगे उसको भी चिक हालू में भी अपना पानी होता है तो इसमें पानी का यूज बिल्कुल होता है मैं सुनको मिलाना ही रहता है अगर आपको थोड़ा ज्यादा गिला लगे तो एक चमत एक्स्ट्रा उसमें कॉन फ्लोर या तो आरारोड पाउडर ढाले तो जैसे हम पूड़ी के रिए रोल स से चमत से हम इनको दबाके थोड़ा सा हलका सा डिजाइन देंगे बाकी और कुछ नहीं है अगर आप ऐसा ना बनाओ तो इनको गोल भी बना सकते हो कोई सा सेप भी देके बना सकते हो यह तेल होगे हमारा अच्छे से गरम तेल को अच्छा गरम ही करना है क्योंकि बाकी ना अच्छे लगने देखने में इतने आसानी से आसके बहुत ज्यादा एकदम भरके माद डाले क्योंकि थोड़े थोड़े डालने के बाद चिपकते हैं फिर हम चम्माच या तो कच्छी की साहेता से इनको अलग अलग कर लें देखिए उल्ट पल्ट के हम इनको गोल्डन ब् कि यह देखिए सारे हमने पना करके रेडी कर लिए चलिए इसकी आवाद सुनिए देखिए उपर से क्रिस्पी और अंदर से इतने ही सोफ्ट होते हैं भूत ही चटपटा सा नास्ता बनकर हो गया रेडी खाईए बनाईए और हमारे साथ आपके अनुवह जरूर शेयर करें और हाँ अगर वीडियो हमारी पसंद आये तो सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को क्योंकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले जैमाता दी चैसी रिशाम